इस वक्त एक और बड़ी खबर आ रही है जो कि हिमाचल से ही आ रही है। हिमाचल के शिक्षा मंत्री कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। आपको बता दें कि हिमाचल के शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। आपको बता दें इसके साथ ही सुरक्षा अधिकारी भी कोरोना संक्रमित निकले हैं और इसकी जानकारी उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से दी है। शिक्षा मंत्री ने सोशल मीडिया पर यह जानकारी दी है। हिमाचल के शिक्षा मंत्री कोरोना पॉजिटिव, इस वक्त की बेहद महत्वपूर्ण जानकारी जो कि हिमाचल से आ रही है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर को कोरोना हो गया है और उनके साथ जो सुरक्षा अधिकारी थे वो भी कोरोना संक्रमित आए हैं, उनकी भी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है और इसकी जानकारी खुद गोविंद ठाकुर ने सोशल मीडिया के जरिए दी है। अपने ट्विटर हैंडल पर उन्होंने एक पोस्ट डाला है जिसमें उन्होंने लिखा है कि कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और जो भी लोग उनके संपर्क में आए हैं वो भी अपनी एक बार जांच जरूर करा लें। बता दें कि इस कड़ी में सुरक्षा अधिकारी भी कोरोना पॉजिटिव आए हैं। शिक्षा मंत्री ने सोशल मीडिया पर तमाम जानकारी दी है। बड़ी खबर इस वक्त की जो कि हिमाचल से आ रही है। विकास शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। विकास, शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर भी कोरोना की चपेट में आ गए हैं, क्या कुछ अपडेट आ रहे हैं इसको लेकर?
बिल्कुल देखिए, और आज ही इन्होंने जानकारी जो है सोशल मीडिया के माध्यम से आज ही दी है। और ऐसे में अगर बीते कल की बात करें तो एक महत्वपूर्ण बैठक जो है उन्होंने ली है, जिसमें हिम शिक्षा करके एक तीन नए चैनल्स जो हैं वो जियो के जरिए जो है वो यहाँ पर लॉन्च किए गए थे। कल काफी कार्यक्रम उनके यहाँ पर रहे हैं। तो ऐसे में आज जानकारी जो है वो शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर ने जो है वो आज साझा की है सोशल मीडिया के जरिए कि अब कोरोना जो सिम्टम है उनके वो लग रहे थे उनको, और जिसके बाद टेस्टिंग उनकी की गई और उसके बाद अब कोरोना पॉजिटिव गोविंद सिंह ठाकुर आए हैं। आपको बताएं, इससे पहले भी आधे से ज्यादा कैबिनेट के जो मंत्री हैं वो कोरोना पॉजिटिव रह चुके हैं। खुद सीएम जयराम ठाकुर जो है वो कोरोना पॉजिटिव जो है उनकी रिपोर्ट रही थी। हालांकि अभी अब से कुछ ही दिन पहले जो है वो ठीक होकर कोरोना से जंग जीत कर जो है वो अब वापस अपने कामकाज पर लौटे हैं और अब कामकाज जो है वो पूरी तरह से शुरू कर दिया गया है। कुल मिलाकर हिमाचल प्रदेश में कोरोना का कहर जारी है और अगर ठीक होने वाले लोगों की सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो इक्कीस हजार से ज्यादा लोग जो हैं वो अब तक हिमाचल प्रदेश में पॉजिटिव आए हैं। अठारह हजार से ज्यादा लोग जो हैं वो ठीक होकर अपने अपने घरों को जो है अस्पतालों से जो है घरों को जा चुके हैं। ऐसे में राज्य सरकार ने लगातार ये पहल की है, ये कहा है कि अब बंदिशें जो है वो बहुत ज्यादा नहीं रहेंगी, लेकिन अपील इसी चीज को लेकर लगातार की जा रही है कि हिमाचल प्रदेश में अब कोरोना संक्रमण का खतरा जो है वो पहले से भी ज्यादा है, क्योंकि जो टेस्टिंग की स्पीड है वो उसे भी तेज कर दिया गया है, तो जिसके तहत अब जो संक्रमित लोग हैं वो भी सबसे ज्यादा सामने आ रहे हैं। तो कुल मिलाकर हिमाचल प्रदेश में अब आंकड़ा जो है वो 300 के पास आसपास जो है वो पहुंच गया है, जिससे लोग जो हैं कोरोना के कारण जिन्होंने मौत जो है जिनकी अभी तक हुई है। हिमाचल प्रदेश में हालात बेहतर नहीं हैं। हालांकि ये दावा लगातार किया गया कि अन्य राज्यों की अपेक्षा अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश कहीं बेहतर जो है परफॉर्म कर रहा है। हिमाचल प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग जो है वो उनके साथ लगातार बैठ के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर करते रहे हैं और आदेश जो है वो यही दिए जाते हैं कि आप लोग सतर्क रहें और लोगों को खास तौर पर जो एहतियात बरतने की जरूरत है वो लगातार किए जाएं। जिस तरह से मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग और अन्य जरूरी काम से ही घरों से निकलें और अन्यथा घरों से बाहर ना निकलें। तो हिमाचल प्रदेश में हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं, क्योंकि जो रैपिड टेस्टिंग की अगर हम बात करें, क्योंकि टेस्टिंग की जो जो तेजी है उसमें लाई जा रही है, तो हिमाचल प्रदेश में 4500 से ज्यादा टेस्ट जो है वो एक दिन के भीतर किए जा रहे हैं। तो हिमाचल प्रदेश में लगातार कोरोना का कहर जो है वो जारी है और ऐसे में जनता टीवी भी लगातार अपील यही करता है लोगों से कि अब कोरोना का संक्रमण जो है वो लगातार फैल रहा है और कम्युनिटी स्प्रेडिंग की बात जो की जा रही थी अब उसमें भी तेजी आई है। तो कुल मिलाकर हिमाचल प्रदेश में लोगों को अब और एहतियात जो है वो यहाँ पर बरतनी होगी, क्योंकि अब कम्युनिटी स्प्रेडिंग जो है वो हो रही है, तो ऐसे में लोगों को अपना ख्याल जो है वो खुद ही यहाँ पर रखना होगा।
हम्म।
दीपशिखा।
बिल्कुल विकास, यकीनन ये नो डाउट की जो तमाम तैयारियां की गई हिमाचल के अंदर, उसके बाद भी लेकिन यहाँ कोरोना बढ़ता हुआ जा रहा है। क्या वजह मानी जाए अनलॉक के बाद से जिस तरह से बसों का आवागमन हुआ है, क्या ये भी एक बड़ा फैक्ट हो सकता है कोरोना बढ़ाने की दिशा में?
देखिए, बिल्कुल नहीं, मैं इससे सहमत नहीं हूँ दीपशिखा, क्योंकि जिस तरह से बसेस की अगर बात की जाए, क्योंकि इंटर स्टेट बसेस की मूवमेंट जो है वो अब लगातार कर दी गई है और राज्य सरकार ये सुनिश्चित करने की कोशिश कर रही है कि अब रियायत जो है वो ज्यादा से ज्यादा हो। अनलॉक फाइव की तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और ऐसे में अब बहुत सी चीजें जो हैं वो एमएचए की गाइडलाइंस के हिसाब से जो है वो की जा रही हैं, जहां एक तरफ स्कूलों को खोला जाना है, ट्रांसपोर्टेशन जो है उसमें भी बेहतर सुविधाएं देने की बात की जा रही है, नाइट बसेस जो है वो चलाई जा रही हैं, लेकिन कोरोना संक्रमण का खतरा जो है वो कम्युनिटी स्प्रेडिंग का रूप यहाँ पर ले चुका है।
हम्म।
ऐसे में अब लोगों को एहतियात जो है वो अतिरिक्त बरतनी होगी, हाथों को बार-बार जो है वो धोना चाहिए और ऐसे में मास्क जो है उसका लगातार उपयोग यहाँ पर किया जाना चाहिए। कुल मिलाकर हिमाचल प्रदेश में अब हालात जो है वो बिगड़ने शुरू हो गए हैं।
हम्म।
मौत का आंकड़ा जो है वो डराने वाला है, 300 के आसपास अब लोग जो है अपनी मौत जो है वो उनकी हो चुकी है और अगर ठीक होने वाले लोगों की अगर बात करें तो 18,000 से ज्यादा लोग जो है वो ठीक होकर अपने घरों को जा चुके हैं।
हम्म।
हालांकि अब आइसोलेशन और ये जो तमाम चीजें की जा रही थी, अब घरों में ही लोगों को आइसोलेट किया जा रहा है। अस्पतालों में बहुत कम ही लोग हैं जो अस्पतालों में जो है वो जा रहे हैं। हालांकि जो कोरोना पॉजिटिव भी दीपशिखा लोग आ रहे हैं, ज्यादातर लोग जो है उनमें कोई ऐसे सिम्टम्स जो है वो दिखाई नहीं देते। लोग अपने स्वास्थ्य को लेकर जो है वो पहले ही जागरूक हैं और ऐसे में खुद को ही आइसोलेट कर रहे हैं। लेकिन जब भी वो टेस्ट करवाते हैं और किसी तरह से सिम्टम जो है जब सामने आते हैं तो कोरोना पॉजिटिव जो है वो रिपोर्ट यहाँ पर आ रही है। लेकिन तबीयत बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी तबीयत नहीं खराब है, उनको बुखार नहीं है, लेकिन एसिम्टोमेटिक जो है वो लोग आ रहे हैं।
जी। हम्म बिल्कुल।
हिमाचल प्रदेश में आने वाले दिनों में आप देखें, क्योंकि टेस्टिंग की जो टेस्टिंग में जो तेजी जो है जिस तरह से लाई गई है, उसी तरह से अब संक्रमित लोगों का आंकड़ा जो है वो भी बढ़ना निश्चित है।
हम्म बिल्कुल विकास, बहुत बहुत शुक्रिया सर तमाम जानकारी के लिए।
दीपिका।
तो बता दें कि हिमाचल में लगातार कोरोना का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है।